हेलो फ्रेंड्स, तो आप लोगों ने कई तरह की बिरयानी खाई होगी और बिरयानी खाना किसे नहीं पसंद है। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ Chicken Tikka Biryani बनाने की ये रेसिपी, जो बहुत ही लजीज बनकर तैयार होती है और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो आइए देखते हैं कि ये कैसे बनाई जाती है।
तो यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी अच्छे से वॉश किया हुआ चिकन लिया है। इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून भर के ginger garlic paste, two tablespoon of curd. अब मैंने यहाँ पे कुछ मसाले ऐड किए हैं, जैसे एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई काली मिर्च, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर। अब हम इसमें एक नींबू का रस निचोड़ देंगे और two tablespoon cornflour add करेंगे हम इसमें, एक टेबल स्पून maida ऐड करेंगे। अब हम इसे अच्छे से हाथों से ऐसे मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए, मसाले अंदर तक चले जाएं। चिकन को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद हम इसे एक दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए।
अब यहाँ मैंने आधा के जी लॉन्ग ग्रेन बासमती राइस लिया है। इसे अच्छे से वॉश करके सोक होने के लिए आधे एक घंटे तक हम पानी में भिगो कर रख देंगे ऐसे। अब एक पैन में एक कप तेल गरम करेंगे। यहाँ पर रिफाइंड तेल लिया है मैंने, आप अपनी पसंद का कोई भी तेल इस्तेमाल कर सकते हैं। अब हम एक एक करके इसमें सारे टिक्के फ्राई होने के लिए डाल देंगे। धीमी आंच पर हम इसे फ्राई करेंगे, आंच ज़्यादा तेज़ ना हो ताकि टिक्के अंदर तक गल जाएं। जब ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाए तब हम इसके साइड चेंज करके दूसरे साइड भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम एक एक करके सारे पीसेस एक प्लेट में निकाल लेंगे। इधर हमें बिरयानी की Gravy के लिए मसाला तैयार करना है, जिसके लिए हम एक पैन में आधा कप तेल गर्म करेंगे। अब दो मीडियम साइज़ के प्याज इसमें डाल देंगे और प्याज को चलाते हुए गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। प्याज हमारा गोल्डन फ्राई हो चुका है। अब हम इसमें एक tablespoon ginger garlic paste डालेंगे और दो मीडियम साइज़ के टमाटर डालेंगे। अब हम यहाँ पर एक टीस्पून नमक डालेंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं और कुछ मसाले भी हम इसमें ऐड करेंगे, जैसे कि एक टीस्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ टी स्पून गरम मसाला, एक टीस्पून ज़ीरा पाउडर, एक टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर। टू टेबल स्पून फ्रेश दही डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बिल्कुल ऐसे।
अब हम इसमें तीन चार हरी मिर्च डालेंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो इसे स्किप करें। थोड़ी सी हम फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ डालेंगे, थोड़ी सी धनिया की पत्ती डालेंगे। अब हम इसमें एक कप पानी डालकर इसे धीमी आंच पर एक दो मिनट पकने के लिए छोड़ देंगे। अब हम चावल तैयार कर लेंगे, जिसके लिए मैंने एक वेसल में तकरीबन तीन लीटर पानी लिया हुआ है और इसमें हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे, जैसे कि दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, तीन चार लौंग और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा। और इसमें हम टू टेबल स्पून नमक ऐड करेंगे और साथ ही इसमें two table spoon oil add करेंगे, जिससे कि हमारे चावल खिले खिले रहेंगे। अब हम इसे ढककर तेज़ आंच पर छोड़ देंगे ताकि इसमें उबाल आ जाए।
तो यहाँ पानी में उबाल आ चुकी है। अब हम इसमें भीगे हुए चावल डाल देंगे और इसे 80 परसेंट तक कुक कर लेंगे। अब हम इसे हाई फ्लेम पर पकाएंगे जब तक कि ये 80 से 90 परसेंट तक कुक नहीं हो जाते हैं। तो यहाँ पर चावल 80 परसेंट तक कुक हो चुके हैं। मैं चेक करती हूँ। ये देखिए, ये चावलों में अभी एक कनी बाकी है। तो जब चावल इतना कुक हो जाए तब आप इसे स्टेन कर लें और साइड में रख दें। तो अब हम अपनी बिरयानी की लेयरिंग करेंगे। इसमें हम सबसे पहले टू टेबल स्पून घी डाल देंगे ताकि हमारे चावल सिक्योर हो जाए, नीचे से जले ना। यहाँ पर मैंने चावलों के दो हिस्से कर लिए हैं। तो पहला हिस्सा हम इसमें नीचे लेयर लगा देंगे। अब हमने बिरयानी की Gravy जो तैयार की थी उसे हम चावलों के ऊपर ऐसे पूरा स्प्रेड कर देंगे। यहाँ पर मैंने चावलों का दो लेयर लगाया है। चावल आपके ज़्यादा हैं तो आप तीन लेयर लगा सकते हैं। अब हम एक एक करके सारे टिक्के चावलों के ऊपर स्प्रेड कर देंगे, बिल्कुल ऐसे। फिर हम एक और चावल की लेयर ऐसे लगा देंगे। मैंने यहाँ पर दो लेयर में सारा चावल और टिक्का डाल दिया है। अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी तली हुई प्याज, हरा धनिया और पुदीने की पत्तियाँ। साथ में यहाँ पर मैं डाल रही हूँ केसर मिल्क। केसर को मैंने गर्म दूध में सोख करके रखा था और मैंने केवड़ा वाटर भी यूज़ किया है, आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं। अब हम चावलों को दम लगाएंगे। तो पहला दो तीन मिनट हम फ्लेम हाई रखेंगे ताकि वेसल अच्छे से गर्म हो जाए। उसके बाद हम फ्लेम लो कर देंगे और तकरीबन 10-15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। बहुत ही ज़बरदस्त सी हमारी बिरयानी बनकर तैयार हुई है और चावल भी बिल्कुल खिले खिले हैं, टूटे नहीं हैं, देख सकते हैं आप। अब हल्के हल्के हाथों से हमें इसे मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही टेस्टी बनती है, अगर आप बनाएंगे तो आपको बहुत पसंद आएगी। तो आप इसे ज़रूर एक बार बनाकर ट्राई करें। तो यहाँ पर हल्के हल्के हाथों से मैंने बिरयानी और Gravy को मिक्स कर लिया है। अब हमारी बिरयानी सर्व करने के लिए रेडी है। तो आइए इसे सर्व करते हैं।
उम्मीद करती हूँ कि Chicken Tikka Biryani की ये रेसिपी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें।